हाय हेलो एवरीवन, आपका प्यारा विशाल जोशी, प्यारा VJ Sir आज आपके सामने फिर से आ गया है एक और सेशन लेकर के जिसकी आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी। और इस सेशन का मैंने नाम ही रखा है सिलेक्शन। जी हाँ दोस्तों, सिलेक्शन। किसी भी सिलेक्शन के लिए, यानी कि आपका जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है, चाहे वो जेईई मेन हो, चाहे नीट हो, चाहे केवीपीआई हो, चाहे ओलंपियाड हो, चाहे आपके आरएमओ हो, प्री आरएमओ हो, एनटीएससी हो या आईजीएसओ हो या आपका एनएससीजेएस हो, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम, ये मैंने सिर्फ साइंस के बोले हैं because मैं केमिस्ट्री का टीचर हूँ इसलिए, बाकी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स भी होते हैं, उन सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को या cbse board का एग्जाम या कोई भी एग्जाम, लाइफ का भी एग्जाम अगर हम देखें तो उसमें कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ पैरामीटर्स होते हैं, उन पैरामीटर्स को फॉलो करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आप उन पैरामीटर्स को फॉलो नहीं करेंगे तो फिर आप अपने उस टारगेट को प्राप्त नहीं कर सकते जो आप चाहते हैं। जैसे अगर हम सिलेक्शन चाहते हैं तो हमें सबसे पहला पैरामीटर जो फॉलो करना है, वो सबसे पहला पैरामीटर फॉलो करना हुआ है, वो है देखो रेगुलर क्लास। जी हाँ दोस्तों, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या आप कोई भी सिलेक्शन चाहते हैं किसी में भी, तो आपको आपकी रेगुलर क्लास करनी जरूरी होगी। हमारा सबसे बड़ा ड्रॉबैक क्या होता है, हम क्लास को सेकंड थर्ड फोर्थ प्रायोरिटी दे देते हैं, हम लोग पढ़ते ही नहीं है। हम लोग क्लास को तो ऐसे स्किप करते हैं जैसे भी स्कूल की क्लासेस समझ रहे हो कि स्कूल में हम लोग क्लास बंक करते थे या किसी कारण से क्लास में नहीं जाते थे, अगले दिन फ्रेंड की कॉपी लाते थे और कॉपी ला करके उसको हम होमवर्क को कॉपी नोट में लिख लेते। कॉपी नोट में लिखने से हमें क्या पता लगता था कि यार हम लोग जो है वो बोलो कर लिया हमने, और हम आराम से सो जाते थे। अगले दिन सुबह जाकर के हम बात करते थे कि हाँ हमारा होमवर्क कंप्लीट। लेकिन यहाँ सिलेक्शन की जब हम तैयारी करते हैं ना, तो ये पैटर्न नहीं चलता है कि किसी दोस्त से फ्रेंड से कॉपी लेके नोट्स को बना लिया, उसको याद कर लिया, फिर सर से जाके डाउट पूछ लिया। ये तो बहुत रेयरेस्ट केस है, जब आपको आपकी बॉडी अलाउ नहीं कर रही है क्लास अटेंड करने के लिए, तब ये स्टेप को अपनाया जाता है। लेकिन अगर आपकी बॉडी अलाउ करती है तो किसी भी कीमत पे आप अपनी रेगुलर क्लास को मिस नहीं करेंगे। ये पैटर्न आप लाइफ में हमेशा फिक्स रखिए। जी हाँ दोस्तों, रेगुलर क्लास कंपलसरी होनी चाहिए, तब तक नहीं छोड़नी जब तक आपकी बॉडी अलाउ नहीं कर रही है। मतलब ऐसी स्थिति आ जाए कि भाई अब हॉस्पिटल में ही जाना है, डॉक्टर ने मना कर दिया, रेस्ट करना है, तभी आप जो है वो, या किसी तरह की कोई घर में ऐसी अनअवॉइडेबल जो है वो परिस्थिति आ गई, सरकमस्टांसेस आ गए जिसकी वजह से क्लास मिस हो रही है, तभी आप क्लास मिस करें, अदरवाइज आप क्लास मिस ना करें। मैक्सिमम केसेस में आपको क्लास करनी है। अब क्लास तो कर लेते हैं साहब, क्लास करके आगे फिर हमने बैग फेंक दिया जैसे स्कूल में करते थे, और उसके बाद हम जो है वो खेलने निकल गए। इसी तरह आप किसी भी कोचिंग के अंदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप कोचिंग से आए और <laughs> आपने आकर के अपने नोट्स को फेंक दिया, बैग को फेंक दिया, रिलैक्स होकर बैठ गए। सेम पैटर्न जैसा आप स्कूल में अपनाते थे, तो वो बहुत गलत पैटर्न होगा, उस पैटर्न को फॉलो बिल्कुल नहीं करेंगे। आपका स्ट्रेटजी सेकंड होना चाहिए daily revision. ये मैं स्ट्रेटजी बता रहा हूं जो मैंने पिछले वीडियो में बोला था कि स्ट्रेटजी क्या रखनी होती है। daily revision आपको करना है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, कई बच्चों को लगता है कि हम रिवीजन कब करें, तो इस रिवीजन को लेकर भी बड़ा मिसकंसेप्शन होता है कि रिवीजन आखिर होता क्या है। मैं आपको बताता हूँ, जो क्लास में पढ़ाया जाता है उसे दोबारा पढ़ना कहलाता है रिवीजन। तो आप क्या गलती करते हैं, जैसे आप क्या सोचते हैं कि मेरे को तो समझ में आ गया। अब आप सबसे बड़ी मिस्टेक क्या करते हैं, आपने उठाया और आप होमवर्क करना शुरू कर दिया। मैं आपको समझाता हूं, हम सबसे बड़ी मिस्टेक क्या करते हैं कि हमने क्लास में जो पढ़ा उस क्लास में पढ़ के हमें समझ में आ गया, और वो समझ में जो आया उसके बेसिस पे हमने सीधा, मतलब सोचो आप सीधा जाके लड़ाई लड़ी किससे, वो भी होमवर्क से, जो तो तैयार बैठा तुम्हारी मुंडी उड़ाने के लिए, बोला आया ये ले तलवार से काट दिया, ये चलो जाओ हो गया बेटा, चलो निकलो। पहला सवाल दूसरा सवाल नहीं आया और हमने उठा के फेंक दिया उसको, क्योंकि हमसे होमवर्क नहीं हुआ। हमारी, आपको पता है मैक्सिमम जितने बच्चे दे रहे हैं ना कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी, उनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है सर समझ में सब आता है, होमवर्क नहीं होता सर। सर सवाल करने बैठते हैं सर मन ही नहीं करता, सर दो सवाल होते हैं उसके बाद ऐसा लगता है सब मोम आया है, सर जीवन में ऐसा लगता है हमसे ना हो पाएगा, हम क्यों कर रहे हैं। तो भाई वो गलती है ना, हमारी स्ट्रेटजी गलत है होमवर्क करने की। हमारा पहला रूल है क्लास रेगुलर करनी है, और दूसरा रूल था कि घर पर आकर जो सर ने पढ़ाया, जो कॉपी के अंदर हमने लिखा, उसको दोबारा अच्छे से पढ़ना है, उसके बाद ही आपको होमवर्क को हाथ लगाना है। ठीक है, होमवर्क करने का एक तरीका होता है दोस्तों। होमवर्क करने का जो तरीका होता है उस तरीके के अंदर आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप सवाल को करेंगे तो आपका अपना एक टाइम लिमिट होना चाहिए, उस टाइम लिमिट में आप करेंगे। वो टाइम लिमिट आप डिसाइड करें एग्जाम की तरह, और दो राउंड में हमेशा होमवर्क करें। पहला राउंड जिसमें आपको सारे सवाल आ रहे हैं, दूसरा राउंड जिसमें आपको जो सवाल नहीं आए वो ट्राई करेंगे। ओके, उससे पहले आप नहीं छेड़ेंगे। avoid social media, सबसे बड़ा गलती हम क्या करते हैं, जरा ध्यान सुनिएगा। हम क्या करते हैं सोशल मीडिया, भाई साहब हम आए क्लास से, उठाया फोन और उठा करके देखना शुरू कर दिया, इंस्टाग्राम देख रहे हैं भाई साहब, इंस्टाग्राम खोलते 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 कहां से कहां पहुंच गए पता ही नहीं चला। ठीक है, और कितने घंटे हो गए ये भी पता नहीं चला। क्योंकि जब मैंने ये बात बोली ना आपको रेगुलर क्लास के बाद daily revision करना चाहिए, तो हमारे यहाँ के कुछ सम्मानीय माननीय गणनाम गणमान्य जो विद्यार्थी हैं उनके मन में एक प्रश्न तुरंत उठ गया था कि इस टीचर को ये नहीं पता कि टाइम कहाँ मिलता है, अरे कोचिंग के बाद तो टाइम ही नहीं बचता। बिल्कुल सर, इस टीचर को पता है कि टाइम नहीं मिलता पढ़ने का, लेकिन इस टीचर को यह भी पता है कि उस इंस्टाग्राम को स्क्रॉल करने का टाइम मिल जाता है ना दो घंटे हो, तो वो दो घंटे कोई बचाने है यहां से, किधर से, इस avoid social media से टाइम जो निकलेगा ना हो, उसको इधर देना है daily revision में। समझ में आया मोटा भाई? ये daily revision इधर से निकलेगा, यहां से जो टाइम बचेगा वो, समझ रहे? अब आप सोचोगे सर हम टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, तो एक ईमानदारी से iit की कसम खा के अपने दिल पे हाथ रख के आप ये सोच लेना कि डेली का आप इस सोशल मीडिया पर कितना टाइम स्पेंड कर रहे हो, इसका मतलब इतना टाइम तो बच जाएगा। तीसरी कैटेगरी खड़ी हो गई लाइन सुनते ही, जो ये मेरा वीडियो देख रहे हैं ना लेट लेट के, वो खड़े हो गए, बोले सर, मैंने कहा हाँ सर, हम तो सोशल मीडिया से बहुत दूर है सर, हम तो करते ही नहीं है, फिर भी टाइम नहीं बचता। स्पीड बढ़ाओ बेटा, टाइम बचेगा। स्पीड कैसे बढ़ती है? रेगुलर क्लास में जब सर पढ़ा रहे तो क्लास में गप्पे मत मारो, बगल बगल मत देखो, सर की बात को ध्यान से सुनो, खोए हुए मत रहो, ख्यालों में मत रहो, नेगेटिव मत बैठो, डिप्रेस्ड होके मत बैठो, फोकस्ड होके बैठो। सर जो बोल रहे हैं वो ध्यान से सुनते जाओ, लिखते जाओ, वहीं समझने के प्रयास करो। इतना अच्छे से क्लास के अंदर अटेंशन पे करो कि आपको यहीं पर क्लास के अंदर ये सब याद हो जाए। तो जब आप रिवाइज करने के लिए कॉपी खोलो तो सिर्फ आपको पन्ने पलटने पड़े और वो जल्दी से रिवाइज हो जाए। पॉइंट समझ रहे हो? क्योंकि मैं भी टीचर हूँ भैया, मैं रोज ऐसे हजारों बच्चों के कांटेक्ट में आता हूँ, समझ गए। और आपको बता दूं मैंने इतने सारे बच्चे पढ़ाए हैं जो साथ iit के अंदर हैं, A I R one Chitrang Murdia, A I R two Himanshu Gaurav Singh, A I R three Govind Lahoti, ठीक है, A I R six Nishit Agarwal, A I R eight Amay Gupta, A I R ten Lakshya Sharma, A I R twelve बोलो यतीश अग्रवाल, ठीक है, ऐसे बहुत सारे हैं। और ए I R twenty अभी एक करोड़ पंद्रह लाख का पैकेज लगा, एक करोड़ बीस लाख का शशांक का, बारह का ये कोटा से, तो ऐसे बहुत सारे ये मैं कभी किसी और वीडियो के अंदर आपको डिटेल डिस्क्रिप्शन दूंगा। तो मुझे मत सिखाना कि कैसे पढ़ते, भाई मुझे तो सब पता है, आप तो इस वीडियो के माध्यम से सीखो। जो इतने सारे टॉपर्स का एक्सपीरियंस था, उनको जो टॉपर बनाया, जो उन्हें मोटिवेशन दिया, जो गाइडेंस दिया, जो स्ट्रेटजी दी, वो स्ट्रेटजी आज आपको मिल रही है, उसका फायदा लो। आप मेरे को मत समझ जाओ कि क्या करना है, मैं जो बोल रहा हूं उससे समझो और वही करना है, तब सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो avoid social media, यहाँ से बहुत सारा टाइम आपको मिलेगा इन दोनों के लिए। होमवर्क, इसी होमवर्क की जो मैं बात कर रहा था वो कब करना है, जब पहले ये करोगे, ये और ये <laughs> avoid social media होगा, तब होमवर्क होगा बेटा, वरना होमवर्क कभी नहीं होगा। क्योंकि जब पहला सवाल नहीं हुआ उसके बाद डिप्रेशन आ गया तो छोड़ दिया ना दूसरा सवाल, तीसरा सवाल, तो आपको बचाएगा कौन? आपका साथी कौन है? आपका दोस्त कौन है जो आपके हर मुश्किल में साथ देगा? वो यही तो था आपका सोशल मीडिया, मोबाइल, खट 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 कल यूट्यूब वीडियो स्क्रॉल कर रहे हैं, इंस्टा देख रहे हैं, मस्त मजा आ रहा है, खुश हो गए, दो ढाई घंटे निकल गए। तो होमवर्क की हिम्मत यहीं से आएगी, क्योंकि ये क्लास में समझा हुआ है, डेली रिवाइज कर रहे हो, सोशल मीडिया के डिस्ट्रैक्शन से दूर हो, तो होमवर्क में फोकस लगेगा, consistency आएगी, बढ़ जाएगा आपका, बोलो फोकस। फोकस बढ़ने से बहुत फायदा होता है, आपका पेशेंस भी बढ़ जाता है, ठीक है। तो होमवर्क आपको कैसे करना है समझ में आ गया। अब ये होमवर्क करना कैसे सर, ये भी तो बता दो। block building, जी हाँ दोस्तों, इस पर कभी मैं बहुत बड़ा सेशन लूंगा। ये एक मोटिवेशन का बहुत बड़ा सोर्स होता है block building. ये बहुत अलग तरह की टेक्निक होती है जिसे बहुत बड़े बड़े लोग अपनाते हैं। इलोन मस्क का नाम सुना होगा ना, मैं कभी बताऊंगा इसके बारे में बहुत डिटेल में कि इलोन मस्क हमेशा अपने आप की सक्सेस के लिए block building सिस्टम पर चलते हैं। block building सिस्टम क्या होता है वो डिटेल में बताता हूं, आपके लिए कैसे होगा वो मैं बताता हूं। हमें अपने टाइम को ब्लॉक्स में डिवाइड करना है। जी हाँ दोस्तों, तीन ब्लॉक बना लो, हमारे तीन सब्जेक्ट है। तो पहला ब्लॉक आप दे दो फिजिक्स को, दूसरा ब्लॉक केमिस्ट्री को, तीसरा ब्लॉक आप दे दो मैथ्स को। अगर आपने block building कर लिए और अपने सब्जेक्ट को तीन हिस्सों में बांट लिया और उसी टाइम पीरियड पर, स्पेसिफिक टाइम पर आप फिजिक्स पढ़ रहे हो तो फिजिक्स ही पढ़ो, केमिस्ट्री पढ़ रहे हो केमिस्ट्री, मैथ्स पढ़ रहे हो मैथ्स। अगर आपने ये block building सिस्टम पकड़ लिया तो आपको जीतने से कोई नहीं रोक सकता। आपका माइंड एक्टिव हो गया, शार्प हो गया, एफिशिएंट हो गया दोस्तों। वो फोकस्ड होकर के फिजिक्स के टाइम पर फिजिक्स समझेगा तो आप जल्दी जल्दी सवाल करोगे, डिप्रेशन कम आएगा। हमारी गलती क्या होती है, फिजिक्स मन करो आज फिजिक्स पढ़ेंगे, जब भी मन किया उठा लिया, मैथ्स का मन किया वो उठा लिया, आज अभी रात को मैथ्स पढ़ रहे हैं तो कल सुबह मैथ्स पढ़ रहे हैं, परसों दिन में मैथ्स पढ़ रहे हैं, दिमाग बेचारा सोच ही नहीं पा रहा हो क्या रहा है। तो आपने क्या block building सिस्टम बना लिया फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ। कैसे करते हैं मैं अलग डिटेल वीडियो बना दूंगा इसके ऊपर, पर अभी शॉर्ट में समझ में आ गया कि अभी टाइम पीरियड जो चार महीने का बचा है, जो अभी जेई देंगे दो हज़ार बाईस, और जो बच्चे क्या करेंगे बाद में देंगे, स्टार्टिंग से हुआ स्टार्टिंग से उनके लिए, ठीक है। इसके बाद जब आप ये block building बनाएंगे, यानी कि सुबह का, दिन का, शाम का, तीनों सब्जेक्ट का दे देंगे, तो एक इंपॉर्टेंट चीज होती है उसके अंदर, वो है consistency. block building आपको तभी फायदा देगा जब आपकी consistency होगी दोस्तों उसके अंदर। अगर आप consistency पे नहीं करते तो block building सिस्टम बेकार हो जाता है। तो आपको consistency रखनी पड़ेगी। तो consistency बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तभी जाकर के होगा। और ये consistency कहां से आती है? consistency आती है seating capicity से। हम क्या करते हैं गलती बताओ, दो घंटे बैठना था, पंद्रह मिनट बैठे उठ गए। कभी आपको वॉशरूम जाना है, कभी पानी पीना है, कभी आपका मन नहीं कर रहा, कभी कमर दुख रही है, कभी पाँव दुख रहे हैं, उठ के भाग लिए। कभी सवाल नहीं बन रहा, फ्रस्ट्रेशन हो रहा है, डिप्रेशन हो रहा है। पर क्या एग्जाम के अंदर जब सवाल नहीं बनते तो आप भाग जाओगे? तीन घंटे बिठा के रखते हैं जेईई मेन और एडवांस वाले, वो आपको कहेंगे कि जाओ भाग जाओ, नहीं। क्या आपकी इच्छा होगी और आप भाग जाओगे? नहीं। बाउंडेशन है कि तीन घंटे से पहले नहीं उठ सकते। जब वहाँ बैठते हैं तो ना तो हमारे पाँव दुखते हैं, ना हमारा कमर दुखती है, ना हमारी सर दुखता है, कुछ नहीं, बैठे रहते हैं और सवाल करते हैं, फाइट करते हैं, लड़ते हैं जब तक कि पूरा पेपर नहीं हो जाता तब तक चलते रहते हैं। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या हो जाती है, जो मेरे पास बच्चे आके बोलते सर, मैंने कहा हाँ सर, मैंने कहा बोलना सर पेपर छूट गया, पेपर ही नहीं हुआ। मतलब अगर आपको एक घंटा और बिठा ले तो एक घंटा और बैठ जाते। क्यों? उस समय हमें अपने करियर की चिंता थी, उस समय हमारा दिमाग कह रहा था कि नहीं हमें पढ़ना है, उस समय हमारा दिमाग कह रहा था कि भाई इसी एग्जाम के सिलेक्शन से मेरे सपने पूरे होंगे। तो ये जो सपने पूरे होंगे इस बात को आपको ध्यान में रखना है इसी seating capicity से। अगर ये seating capicity आपने नहीं रखी तो आप नहीं कर पाएंगे। तो seating capicity रखेंगे तो consistency आएगी, consistency आएगी तो block building सिस्टम जो आपने बनाया उसका बेनिफिट मिलेगा। block building सिस्टम अगर आपने बनाया तो होमवर्क होना शुरू हो जाएगा। होमवर्क होने के लिए सोशल मीडिया से अवॉइड करना पड़ेगा, अवॉइड करना है तो daily revision तभी हो पाएगा, और daily revision तभी कर पाओगे जब क्लास नोट्स रेगुलर करोगे, क्लास डेली, ठीक है। अब इस seating capicity को आप कैसे बना सकते हो? बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम से। कहीं ना कहीं दिख रहा है आपको इस साइकिल को मैंने कितना शानदार तरीके से बनाया है, बहुत मेहनत की है भाई। रात के आपको मैं बता दूं कितनी बज रही है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं, ये देखो एक बजकर सोलह मिनट दिखा रहा होगा यहाँ पर, आप देख सकते हैं सोलह फरवरी रात को एक बजकर सोलह मिनट, एक बजकर सोलह मिनट रात के आपके लिए, सिर्फ सिर्फ आपके लिए बना रहा हूं, ठीक है, सोलह फरवरी को। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हो एक बजकर सोलह मिनट को बनाया है। क्यों? क्योंकि बहुत मेहनत के बाद मैं एक्चुअली दिमाग लगाया मैंने कि आखिर ऐसी क्या रीज़न है जिसकी वजह से सिलेक्शन नहीं हो पा रहा बच्चों का। तो मैंने सोचा कि इसको एक चार्ट फॉर्म में आपके मैं डिज़ाइन करूं, आपको सारी चीज़ें बताऊं, एक साइकिल डेवलप करूं ताकि आप ये मैनेज कर सकें कि इस साइकिल में आप गलत करें। कौन सा ऐसा साइकिल है जिस साइकिल में आपकी कमी चल रही है, जिसमें आप वीक हैं, जो आप नहीं कर पा रहे, जहां से आप इस साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पा रहे हो और सिलेक्शन से दूर हो जा रहे हो, ठीक है। उस साइकिल को समझना है, आप समझ रहे हो बात को।
तो ये बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम क्या होता है, ध्यान सुनना। बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम होता है प्रॉपर टाइम पर सोना और प्रॉपर टाइम पर उठना। अगर आपने अपने स्लीपिंग साइकिल पर कंट्रोल कर लिया, प्रॉपर टाइम पर अगर सोना शुरू कर दिया तो प्रॉपर टाइम पर उठोगे, प्रॉपर टाइम पर उठोगे तो अपने आप बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम बनेगा नहीं बनेगा। आपने एक block building सिस्टम बनाया था कि मेरे को सुबह फिजिक्स, दिन में केमिस्ट्री, रात को मैथ्स पढ़नी है, तो आप जब उठेंगे टाइम पे तभी तो इसको फॉलो करेंगे। अब हमने अपना बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम अगर नहीं फॉलो किया तो हमारी नींद तो फिजिक्स के टाइम के बाद खुली, तो आपका पहला स्लॉट जो block building का था फिजिक्स का वो तो बर्बाद हो गया। अब क्या हुआ, डिप्रेशन आ गया, क्योंकि हमारे आधों की प्रॉब्लम ही यही होती है, सर मैं तो टाइम टेबल बनाता हूँ, सब ये करता हूँ, लेकिन कुछ होता ही नहीं है। सर मैंने बहुत मेहनत करता हूँ लेकिन कुछ होता ही नहीं। क्यों नहीं होता? रीजन बीइंग कि आपने पहला स्टेप गलत कर दिया बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम का। तो बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम को आपको फॉलो करना है। बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम फॉलो करने के बाद अब आप क्या करेंगे, सीधा पहुंचेंगे। कहां पहुंचेंगे बताओ? बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम को फॉलो करने के बाद आप सीधा पहुंचेंगे block building. ब्लॉक बिल्डिंग से आपका homework, social media पे daily revision, regular class, और ये बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम आपको सिलेक्शन पर ले जाएगा। तो ये पूरे मैंने साइकिल बनाए थे आपके पास। देखो आप कितने साइकिल हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। ये आठ ऐसे सेक्शन से जो सिलेक्शन की तरफ आपको ले जाते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा और बहुत मेहनत से बनाया गया था दोस्तों, आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ। एक आज मैंने सोचा आपसे शेयर कर देता हूँ, ठीक है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ अगले क्लास करूँगा, अभी नहीं, ठीक है ना। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, शेयर करना चाहता हूँ। मेरे मन में ऐसे ही ख्याल आया रात को बैठे बैठे, तो मैं सोचता हूँ कि अगली बार आपसे ये शेयर करूँगा। वो क्या ख्याल था आप ज़रूर पूछिएगा कि क्या ख्याल आया रात को सर, रात को सवा एक बजे, ठीक है, आपको क्या ख्याल आया जिसकी वजह से आप ये बोलने वाले थे लेकिन रुक गए, ठीक है। जानने के लिए इंतजार कीजिएगा अगले वीडियो का, ठीक है। चलिए मिलते हैं, गुड नाइट।